नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी और इसके साथ खाने के लिए हम एक अच्छी सी चटपटी सी चटनी भी बनाएँगे, जिसे बनाना बहुत इजी है। ये घर के बेसिक सामान से और बची हुई चीज़ों से बन जाएगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आई हूँ तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैंने एक कटोरी भर के लिया है साबूदाने का आटा, साथ में उतना ही उबला हुआ आलू लिया है। डाला है इसमें एक चम्मच क्रश किया हुआ या पिसा हुआ काली मिर्च और एक चम्मच मैंने साबुत जीरा डाला है, एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक और श्रद्धा के अनुसार धनिया डालिए और साथ में डाला है नमक और सबको हम अच्छे से हाथ से मसलते हुए, दबाते हुए अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। हमें आलू ग्रेट करने की ज़रूरत नहीं या कद्दूकस करने की ज़रूरत नहीं है पहले से, क्योंकि साबूदाना भीगा नहीं है तो इसलिए बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है आलू उसमें, पता ही नहीं चलता कि इसमें आलू भी आपने डाला है। और आधा कटोरी दही लेंगे और दही बिल्कुल फ्रेश होनी चाहिए, खट्टी नहीं होनी चाहिए, उसी से हम इसका आटा गूँथ के तैयार कर लेंगे। ये देखिए, दही डालते जाएँगे और उसका आटा तैयार करते जाएँगे। अगर दही थोड़ी कम लगे तो आप इसकी जगह पानी भी यूज़ कर सकती हैं। आटा बन जाए तो उसके बाद हम इसको ढक के रेस्ट पे रख देंगे। चलिए चटनी बनाते हैं। ये मैंने एक कटोरी ले लिया है कटा हुआ हरा धनिया, साथ में एक इंच अदरक का टुकड़ा स्वाद के हिसाब से मैंने डाला है, हरी मिर्च और दो चम्मच भीगी हुई कच्ची मूंगफली है। अगर आपके पास भीगी नहीं है तो आप बिना भीगी हुई मूंगफली भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ में नमक डाल के हम इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और बहुत ही यमी सी चटनी बन जाएगी। इसमें आप ऊपर से नींबू का रस भी डाल सकती हैं। और ये लीजिए बन के तैयार है। इसके साथ खाने के लिए बहुत ही चटपटी सी चटनी, जिसे आप इसी के साथ और किसी और भी स्नैक के साथ बना के खा सकती हैं। चलिए आटे को देखते हैं। आटा बिल्कुल रेडी है। अगर आपको आटा थोड़ा टाइट लगता है या कड़ा लगता है तो थोड़ा सा पानी हाथ में लगा के इसको अच्छे से मसल के चिकना कर लीजिए। और ज़्यादा कड़ा है तो थोड़ा पानी छिड़क छिड़क कर इसको अच्छे से नीट कर लीजिए, बिल्कुल रेडी हो जाएगा। उसके बाद हाथ में लगाएँगे घी और जित और इसकी बड़ी सी लोई कट करेंगे इस, इसमें से हम। मैंने जितना लिया है उसमें से तीन लोइयाँ बिल्कुल बराबर साइज़ की तैयार हो जा रही हैं। अब इसको हम क्या करेंगे, चकले पे लगाएँगे घी या तेल और उसके बाद इसको हम अच्छे से उस पर दबाते हुए अच्छे से इसको हम बेल लेंगे, क्योंकि इसको बेलना बहुत ही मुश्किल होता है फ्रेंड्स, क्योंकि ये फटने लगती हैं। लेकिन कोई बात नहीं धीरे धीरे हम दबाते हुए इसको अच्छे से बेलेंगे। किनारियाँ जो फट रही है उसको मिलाते हुए तो बिल्कुल आसानी से बेल जाती हैं, कोई विशेष प्रॉब्लम नहीं होती है। ये देखिए, किनारियाँ अच्छे से मिलाते हुए दबाते जाइए, बिल्कुल रेडी हो जाएँगी। अब इसमें हम कट्स लगाएँगे। ये देखिए, जैसे मैं लगा रही हूँ ना, एक रोटी में एट पीस बन के तैयार होगा फ्रेंड्स। अगर बहुत बड़ा बड़ा बनाएँगी तो सिक्स या फोर बन के तैयार होगा। आपकी मर्ज़ी के ऊपर है, आप अपना देख लीजिएगा कितना बड़ा या छोटा बनाना चाहती हैं उस हिसाब से। ये देखिए, एक ट्रायंगल उठाएँगे और साथ में जो किनारियाँ फटी हुई है ना, उसको थोड़ी सी ट्रिम कर देंगे। देखिए, बिल्कुल बहुत ही अच्छे से शेप में तैयार हो गए ना, इसी तरह सारा हम बना के रेडी कर लेंगे और ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे। देखिए, जितना मैंने रखा है ना, उतना ही ठीक रखेंगे, आधे इंच, आधे सेंटीमीटर के करीब रखेंगे। अब तेल को मैंने किया गरम, उसमें डालेंगे थोड़ा सा जो हमने बनाया ना उसको, और देखिए तेल बिल्कुल रेडी रेडी है, उसी में हम डालते जाएँगे। तेल बहुत गर्म नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स, नहीं तो ये जल जाएँगे और अंदर तक कुक नहीं होंगे। देखिए इस तरह डाल के हम सारा सेक के और अच्छे से क्रिस्पी करके निकाल लेंगे। एक बात इस ट्रायंगल्स की बहुत ही अच्छी है फ्रेंड्स, क्योंकि ये तेल नहीं सोखते हैं, नहीं तो अगर आप साबूदाना भिगा के और उसका वड़ा बनाइए या कोई चीज़ बनाइए तो ज़रूर तेल पी जाते हैं, ज़रूर कुछ ज़्यादा तो तेल हो ही जाता है। इसको आप बना के देखिएगा, तेल बिल्कुल नहीं ये पीते हैं, बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बन के तैयार होते हैं। आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। अगर चैनल पे पहली बार आई हूँ फ्रेंड्स तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो फुल वॉच करिएगा। लास्ट में ये लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ये देखिए सारा हम इसी तरह निकाल लेंगे बाहर सारा तल के और ये बन के तैयार हो गया। उतने मैंने इतना बना के तैयार किया। इसको सर्व करेंगे हरी मिर्ची और चटनी के साथ। खाने में बहुत ही यमी और लगती हैं फ्रेंड्स और बहुत ही क्रंची बनती हैं, यानी बहुत ही करारी बनती हैं। अगर आप इसको चाहें तो फ्रीज़ में इसको बना के और फ्रीज़ में फ्रीज़ करके रख दीजिए और बाद में चल के इसको आप बाद में दूसरे दिन या तीसरे दिन तल के आप निकाल के और तल के अपना सर्व कर सकती हैं मेहमान के आने पर। रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ये देखिए बहुत ही यमी और डिलीशियस।